आज हम लोग एक numerical solve करेंगे regenerative cycle पर numerical में देखे देख क्या रखा हुआ है कि इन्हें single heater regenerative cycle the steam enter the turbine at 30 बार and 400 degree centigrade single heater यानि feed water जो heater है वो single यहां पर use हो रहा है ठीक और steam enter the turbine at 30 बार and 400 degree centigrade तो जब पर भी हम कोई vapor power cycle कि निमेरिकल करते है तो करते है सबसे पहले उसका टीज्ट डाइगराम बना लेते हैं कि इसको जानने के लिए इसको टीज्ट डाइगराम बना लेते हैं तो कल हम तो यहां पर रिजनरेटिव साइकल करेंगराम बना लिए अब 30 बार दे रखा यानी बॉयलर पेशर जो है बॉयलर पेशर 30 बार 30 बार दे रखा है और जो साइकल का मैक्सिमूम टमप्रेचर यह 400 डिगरी सेंटिग्रेट दे रखा है अब कहरा है कि एड़ इग्जास जो होता है वहाँ पर यह प्रेशर है वह पॉपराइट 5 बार यानी वह घ्चेतर प्रेशर करते है यानी ये लाइन है saturated temperature वाली इससे भी एक pressure line होके गुज़रेगी और यह जो pressure line जाएगी इसका हमको दे रखा है यहाँ पर कि यह pressure जो है वो 5 बार है अब कह रहा है कि इसमें calculation क्या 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 करना है the cycle efficiency at the steam rate regenerative cycle की efficiency calculate करनी है और steam rate calculate करना है second दे रहा है कि the increase in the mean temperature of heat addition इस mean temperature of heat addition क्या होगा इसमें यह calculate करना है और उसमें भी efficiency और steam rate calculate करने है as compared to the rankine cycle ठीक है और compare भी करना है rankine cycle से इसको तो सबसे पहले टीज़ डाइग्राम में देख लीजे कि enthalpy हर एक point पे हमको देखनी है अब enthalpy at point one इस point one को देखने के लिए हम क्या करेंगे steam table में जाएंगे steam table में दिया रहता है property of superheated steam superheated वाले steam में जाएंगे और उसके बाद वहाँ एस की value दे रखे होगी एस यानि entropy की value दे रखे होगी तो पूरे जो expansion line है हमारी one से two तक expansion line जो है इसमें आप देख रहे हैं कि जो entropy हमारी वह नहीं change होती है यह क्योंकि यह adiabatic expansion process होता है na adiabatic process होता है तो कोई internal heat का generation नहीं होता है ठीक surrounding के sorry तो इसमें जो entropy रहती है वो constant रहती है ठीक तो देख रहे है एस वन आले point s2 और s5 इस साब पर entropy constant रहेगी तो s वहां से वह value देख लेंगे फिर two वाला जो point है यहां पर क्या है कि हमारी यहां पर जो quality of steam है वो थोड़ी सी हमको saturated से कम मिलेगी यानि यहां पर कुछ न कुछ dryness fraction की value होगी तो s1 is equal to s2 लगा के यह formula लगा के हम सबसे पहले dryness fraction निकाल लेंगे और dryness fraction निकालने के बाद उस dryness fraction की value हम enthalpy वाले formula में रखके वहां से enthalpy at point two निकालनेंगे ठीक उसके बाद point three के enthalpy के लिए हम क्या करेंगे कि यह देख रहे सीजे से saturated liquid line पर है ठीक और यहां पर जो point one बार पर point one बार पर stream table में जो hf की value होगी वही enthalpy at point three होगी अब क्या है कि point four पर हम enthalpy नहीं निकालेंगी क्योंकि neglect pump work नहीं नहीं यहां पर होगा नहीं यानि फोर वाला जो पॉइंट हो डिरेक्ली three पर लाई करेंगा अब enthalpy at point six six point पर हम enthalpy निकालने के लिए क्या करेंगे कि यह देखे यहां पर यह जो इंटर बीच वाला जो प्रेशर लाइन है यानि फीड वाटर हीटर का जो प्रेशर है वह हमको five बार दे रखा है तो five बार दे रखा है तो यहां से हम डिरेक्ली एचाफ केल्कुलीट कर लेंगे देख लेंगे वहां से स्टीम टेबल से कि एचाफ की वैलू five बार पे कितनी है ठीक है इस डाइग्राम में क्या होता है त्याइस डाइग्राम में जैसे जैसे उपर बढ़ते हैं टम्रेशर भी हमारा इधर इंक्रीज हो रहा है और यह जो प्रेशर लाइन जाती है इसका भी प्रेशर इंक्रीज होता है तो यहां से इन्थैल्पी पे निकाल लेंगे अच्छा seven point पे निकालने के लिए हम क्या करेंगे seven point पे निकालेंगे यह नहीं क्योंकि देर है पंप और निग्लेक्ट करने के लिए तो यह seven वाला जो point होगा वह six पे ही लाई करेंगा अब इन्थैल्पी five पे हम कैसे निकालेंगे five इन्थैल्पी का calculation कैसे करेंगे आगे जब calculate करेंगे तब हमको बताएंगे अब देखिए यहां पी क्या स्टीम टेबल से यह one वाले point पे हमने इस्टीम टेबल में देखा तो इंथैल्पी हमको इतनी मिली इंथैल्पी के बाद हमको इंट्रॉपी इंट्रॉपी हमको इतनी मिल गई तो टीएस डाइग्राम से यह देख रहे हैं हमने बताया भी आपको वन और टू दोनों पॉइंट पर हमारी इंट्रॉपी जो है वह constant है एस वन इस इकॉल टू अच्छा एस टू वाले point के लिए इस जो latent heat वाला यह sensible heat का region है यह latent heat का region है तो latent heat वाले region के लिए हम क्या जानते हैं एक formula जानते हैं कि इसमें अगर कहीं हमको entropy या फिर enthalpy निकालना हो तो उसका formula होता है SF plus X SFG X क्या है dryness fraction की value होती है तो यहाँ पे quality of steam कैसी है यानि इस point 2 पे हमको dryness fraction क्या है यह हमको नहीं पता है ठीक तो लेकिन यह formula हमको पता है इस formula को लगाए हमने तो SF अब SF यह कहां पे होगा SF यानि यह वाला यह वाला जो point 1 बार पे SF plus SFG इस latent heat वाले region के लिए SFG यह दोनों हम steam table में देख लेंगे यह point 1 बार है pressure base पे जब जाएंगे हम saturated steam के property के लिए तो उस पर pressure base और temperature base दो टेबल हमारे रहते हैं तो pressure base वाले में हम point 1 बार पे देख लेंगे कितना है यह value यहां से लेंगे तो यहां से हम dryness fraction calculate कर लिए dryness fraction हमने calculate कर लिया अब क्या है कि यह dryness fraction की value आ रही है point 83 ठीक उसके बाद क्या है क अब हमको enthalpy निकालना है point 2 पे तो enthalpy का formula हम जानते है hf plus x sfg अब hf की value कहां से आएगी steam table में जब आप जाएगे तो property अब जहां से हम sf की value लिखे थे उसी line में उसी row में हमारा दिया रहेगा इसकी value hf की value ठीक है उसी row में hf की value दी रहेगी और उसी के ठीक वगल में hfg और फिर उसके बाद hg यानि saturated vapor के लिए लिखा रहेगा ठीक है तो यह value वहां से हम देख लेंगे steam table से और उसके बाद हम enthalpy at point 2 निकाल लिए अब enthalpy at point 3 क्या होगा saturated liquid state में है तो saturated liquid state में point 1 bar के लिए जो hf की value होगी वही यहां पे h3 हो जाएगी हम लेख सकते हैं अब देखिए उसके बाद hfg h4 हम calculate नहीं करेंगे फंप और के लिए h4 वाला point कहां पर लाई करेगा एस त्री पर लाई कर लेगा और h6 अब हम h6 निकालते हैं कैसे निकलेगा कि अब देखिए यह क्या है कि यह प्रेशर यह प्रेशर लाइन हमारी दे रखी थी 5 बार तो 5 बार के लिए saturated stream के लिए property दे रखी होगी आपके stream table में वहां से देखिएगा आप 5 बार के लिए जो hf की value होगी जो होगी वही है वही होगी inthalp at 0.6 ठीक है अब देखिए 5 वाले point पे अगर हमको inthalp देखनी है तो 5 वाले point है यह हमारा किस state में है superheated state में है और superheated state में हमको property देखने के लिए दो value पता रहनी चाहिए तब हम या तो molyard डाइग्नाम से या फिर stream table से हम उसकी value देख लेंगे तो इस पे हम देख रहे हैं कि जो entropy है overall इस expansion process में जो entropy है वो constant है यानि जो entropy हमने s1 पे लिया था s1 पे हमने stream table से देखा था s2 प उनको at.5 भी जहां से हम blade steam का extraction कर रहे हैं जिस पॉइंट से उस पॉइंट पर भी entropy जोगी steam की वो उतनी ही होगी ठीक है तो यहां पर entropy हमारी उतनी ही होगी अच्छा entropy हमको पता है और इसकी इसका हमको प्रेशर भी पता है यह प्रेशर लाइन भी हमने दे रख यह प्रेश यहां पर हम h5 की value यहां से लिख सकते हैं h5 हम भी calculate कर लिए अब देखिए अब क्या है कि सारी चीज calculation हमने कर लिया है अब हम turbine work को अगर निकाल सकते हैं लेकिन क्या है कि कितने केजी हम steam वहां से मतलब आइडिली process हम ले रहे थे हैं आइडिली process लेने का मतलब है कि हम ले र आके और फिर हम वाइलर में उस फीड वाटर की इंट्री कर आ रहे थे मीन temperature जो होता है heat addition का उसको हम increase कर रहे थे यह कितने केजी में हमने steam यहां से लिया है यह हमको नहीं कोश्चन में दे रखा है तो हम इसका calculation करेंगे तो कल हमने आपको यह formula बताया था कि s6 is equal to क्या होता है energy mass balance जब यह formula लगाएगा तब यह आ जाएगा यह क्या है कि यहां पे इंटल्पी हमको 6 मिलेगी और जो मास का स्टीम होगा स्टीम का जो मास होगा वह वन होगा यहां पर आ रहा है m kg of blade steam आ रही है यहां से 1-m kg of water आ रहा है तो यह दोनों मिलके क्या m plus 1-m यह हो जाएग तो यह formula लगाएंगे 6 हमें पता चल गया था हमने कर इस टीम टेबल से देख रखा था एच फाइफ हमने अभी इस टीम टेबल से देखा ही है और एच फॉर एच फॉर भी हम एच फॉर क्या होगा अब एच फॉर यहां भी हमने बताए कि पंप वर को जब निग्लेक्ट कर हैंगे तो हमारी M की वैलू आ जाएगी यहां पॉइंट 1724 kg यहां पर आ रहा था ना तो उसका एक छोटा सा पार्ट देखे कितना है पॉइंट 1724 kg इस टीम हम यहां से एक्स्टेक्ट कर रहे थे जिसको हम ब्लेड स्टीम बोल रहे थे ठीक अब यह होगे अब हमारा क्या ह निकालना है तो तरवाइन वर्क देखे तरवाइन वर्क क्या हो जाया कि वन से वाले के लिए हमारा वन के जी अफितीम है और वाइप से पॉइंट टू के लिए यहां फितनी कि वह वह जाएगा बन यहां पर दोंकिन मिलेकी वह वन मानिस मैनस हफिस्टीम है सब्लस के से किप्टिप्लाइब करेंगे तर्बाइन वर का केलकुलेट करेंगे क्योंकि हम ने देख रखेंगे तो टर्बाइन वर्क हमारा इतना जाएगा हीट-दीशन कहा होता है बॉयलर में यहां दो रहा है एक इस प्रसेस में हो रहा है ठीक है यो फीट में हीट-दीशन होरा है और लेकिन फीट-वाटर हीटटर में होघेचन वह रहा है वह इंटेर्णल हीट-D subtitles है अरल जो और यां करते हैं फूल को कहीं करते हैं जाते हिए अनर्जी को यूसके लिक्विन हूं मेराओ हुआ यह याना सब्न से कैसे ने आता है ध्यूल में तरकि stem करते हैं थ neighbor पर फेस्ट करता है उसके बाद हम को उसको और थोड़ा हीट करते हैं सुपर हीट सुपर हीटर यूज करके जिससे वह स्टीम हमारी वेट से पूरी की पूरी ड्राइब में कनवर्ट होती है और सुपर हीट इस चेट में चली जाती है तो इसमें इतना हीट एडिशन क्या है कि हमारा टोटल हीट एडिशन है हमको 177 में को पता था थीक है तो यह तो 20 की very वैलू हमने निकाल लिए को एक क्यों को कि बीवालु निकल गई और उसके पहले हमने टर्वाइन वर्क भी निकाल लिए तो हम साइकल कि अगर निकल करने तो क्या जाए डब लूटी अपन तो फसॉपलाइट यहां पर हाँ इतना रहा था और क्यों हमारा इतना अब इस दोनों को जब इस एक्वेशन में रखेंगे तो इफिसीएंसी आ जाएगी थर्टी सिक्स पॉंट जीरो नाइन परसेंट अब हमको एक चीज और दे रखा था कोशन में कि हमको इस्टीम रेट निकालना था इस्टीम रेट का क्या फॉर्मूला होत साथ लेट देंगे तो ये जो इतनी केजी आश्तीम हमको मतलब टर्माइन का जो वर्क हो उसके पर आवर में हमको इतनी की जरूवत पड़ेगी ठीक है अब दूसरा उसी में पाट था मीन टम्रीचर अवीट अडीशन निकालना अच्छा इस जो heat addition वाला point 1 से point 6 क्योंकि यह 7 वाला point तो 6 पे लाई कर लेगा तो 1 से 7 यानि यहाँ पे जो हमको temperature मिला हो ठीक है और यहाँ पे जो हमको temperature मिला है यह temperature तो हमको नहीं पता है ठीक लेकिन यह temperature हमको 400 पता है अब यह दोनों temperature के बीच में एक mean temperature लाइन जाएगी ठीक है तो हम जब आपको mean temperature of heat addition बता रहे थे तो formula बता रहा होगा कि total heat addition तो हम जाना है h1 minus h7 होता है ठीक is equal to mean temperature difference के formula में अगर इसको हम लिखते हैं तो यह क्या हो जाता है q is equal to हम यह भी जानते हैं कि in enthalpy का changes जितना होता है ठीक वह भी होता है क्यू और q is equal to tds एक हम formula जानते हैं तो ½ ivreform była qotha कैशा होता है डीवर सिवल Carroll prov прим कह यहाँ पर हो नहीं रहा है pump कवर्क न होने से यह seven वाला point six करण तो six वाले पर यह जो इंट्रापी होगी वही हमारी उसको हमको देखना है स्टीम टेबल से तो स्टीम टेबल में जब आप जाएंगे से इस के लिए तो सिचे रापटी जहां से छेते जहां से हमने एचल देखा था है जाहां से देखा था उसी ठीक अचछ पयगल में आग़ ह chapters FG होगा, HG होगा और आगे उसी में SF की value लिखी होगी, तो SF जो देखेंगे, SF at 5 bar जो होगा, वही होगी entropy, ठीक है, entropy at 0.7, या entropy at 0.6 उसको हम कह सकते हैं, ठीक, अब इस formula से अगर इस H1 minus H7 is equal to T mean, अगर इस दोनों को equate कर देंगे, तो T mean का एक formula हमको मिल जाएगा, ठीक है, T mean का एक, ठीक है, इसको और इसको, इन दोनों को अगर हम equate कर दें, तो T mean का formula क्या हो जाएगा, H1 minus S7 divided by S1 minus S7, H1 minus S7 अभी, देखे, H1 minus S7 हमारा अभी यहाँ पे भी था, ठीक है, हमने अभी निकाला था, Q heat addition निकाला था, तो H1 minus S7 वहाँ पे भी किये थे, तो उसकी value इतनी, 0.1 पे, 0.1 पे हम enthalpy stream table से सबसे, जब calculation start कर रहे थे, इसका solution start करते, तभी हमने यहाँ पे entropy देख रखा था, तो वो entropy यहाँ लिख देंगे, और 0.7 पे, या 6 पे जो हमारी entropy थी, अभी हमने उसको stream table से देख रखा, कि वो इतनी होगी, Sf की जो value होगी, तो इसको जब करेंगे और इस formula में रखेंगे, तो, sorry, इस formula में रखेंगे, तो T mean की जो value आजाएगी, T mean की जो value आजाएगी, वो कितनी आजाएगी, 5 double 1.80 Kelvin और 273.15, अगर इसमें से subtract करने, तो जो value आएगी, T mean की, वो हो जाएगी, हमारी mean temperature हो जाएगा, ठीक है? अब mean temperature के बाद, अब क्या है कि हम regeneration वाले process को हटा दे रहे हैं, यानि इसको हम simple rankine cycle मान रहे हैं, और calculation कर रहे हैं फिर, क्योंकि इस दोनों को correlate करना है, कि simple rankine cycle में हमारी क्या efficiency आ रही थी, और regenerative cycle बनाने के बाद क्या उस efficiency में changes आए, इस दोनों को हमको देखना है, तो अगर regeneration process को हमें अटा दे रहे हैं, यह simple rankine cycle हो गई, simple rankine cycle में 0.1 क्या है, 30, 30 बार 400 degree centigrade, तो इस point पे हमें आप enthalpy पहले देख रखे हैं, इस point पे हमने इंट्रॉपी भी देख रखी है, H2 भी हमको पता ही है, H3 भी हमें पता है, अब H4 क्या है, H4 को हम यहाँ पे neglect करेंगे, क्योंकि pump और को हमको neglect करना है, ठीक है, pump और को neglect करेंगे, तो 4 वाला point आजाएगा, 3 पे, ठीक, अब 4 वाला point 3 पे आजाएगा, तो यहाँ पे 3 वाले point के लिए, हमको S की value नहीं पता थी, क्योंकि अभी इस से पहले, अभी इस पहले, इस वाले point पे हम H की value देखे थे, HF देखे थे, लेकिन entropy नहीं देखे थे, तो वही point 1 बार पे, point 1 बार पे जब हम आएंगे, steam table में saturated water के लिए, तो जो SF की value होगी, वही हमारी इस point पे entropy होगी, ठीक है, तो वह entropy हमने देख के steam table से लिख लिए, point 1 बार पे कितनी होगी, तो वह आ जा रही है, कितनी आ जा रही है, point 6514, ठीक, और अब देखना है कि Q1 कितना होगा, यानि mean heat addition इस वाले process में कितना होगा, ठीक है, अब इस वाले process में जो heat addition होगा, वह कितना होगा, H1-H3, H1 भी हमने calculate कर रखा है, और H3 भी calculate कर रखा है, यानि H3 भी calculate कर रखा है, तो दोनों को subtract कर लेंगे, तो Q1 की value आ जाएगी, अब हमारा क्या है, कि अब इसके बाद हम निकालेंगे, कि mean temperature, तो mean temperature देखिए, कैसे निकालेंगे, इसमें, इस वाले process के लिए mean temperature क्या होगा, एक यहाँ पर T1 मिल ला है, और यहाँ पर T4, यह 4 वाला point 3 पर लाई करेगा, तो एक temperature यहाँ मिल ला है, तो अगर इसमें heat addition कितना होगा, H1-H3 हो रहा है, और अगर mean temperature के लिए formula लखेंगे, तो हो जाएगा T mean, और S1-S3, ठीक, उस formula से यहाँ पर हम mean temperature निकालेंगे, सेम उसी तरह निकालना, जिस तरह हमने mean temperature इस ते पहले निकाला था, ठीक, तो वो mean temperature आजाएगा, हमारा 484 point something, इसको हम 273.15 से subtract कर लेंगे, तो यह हमारा mean temperature आजाएगा, जो हम rankine cycle में, without regeneration यूज कर रहे थे, अच्छा अभी हमने, जब अभी से पहले, जब हमने mean temperature निकाला था, regenerative cycle के लिए, तो वो 238 point 65 degree centigrade आ रहा था, और यहाँ पर क्या है, mean temperature हमारा 211 आ रहा है, तो इसको सब्सक्राइब करेंगे, यानि increase in mean temperature में, increment कितना कर रहे हैं, क्योंकि efficiency जो होती है, 1 minus T2 divide by T mean होती है, तो T mean के value को हम increase करते हैं, तो हमारी cycle की efficiency increase होती है, तो T mean, यानि mean temperature में, हम कितना addition कर रहे हैं, यानि कितना increase कर रहा है, है तो 27.204 degree centigrade हम में टमपेचर में एड़ कर रहे हैं अब उसके ही रेसियो में हम तर्बाइन वर्क यहां पर कलेंगे अब तर्बाइन वर्क क्या होगा तर्बाइन वर्क क्या होगा है एच वन माइनस एच टू होगा यह जितना तर्बाइन वर्क वहां पर हो रहा था अब क् ट्रबाइन वर्क कितना हो रहा है तर्बाइन वर्क के बाद अब हमको निकालना है यहां पिकू सप्लाइड कितना होगा जो हम सप्लाईड करेंगे थीख यह इस तीम डेट इसलिए निकालने केले हम क्या करेंगे तर्बाइन वर करते हैं तो तर्बाइन वर्क हमने किया इतनी इतनी वैली आ जाएगी किलो जूल पर किलो वाट आवर में ठीक है अब साइखिल की कि यहां से निकाला है इन दोनों को लिग देंगे यहां पे हमारी दोनों को हम सब्ट्रेट कर लेंगे आपस में और यह देख लेंगे कि हमारी efficiency में इंक्रिमेंट कितना हो रहा है हम यहां से निकालें कि increase in cycle efficiency कितनी होगी increase in cycle efficiency क्या हो रहा है कि with regeneration regeneration जब हम कर रहे थे तो अब हमको 0.3609 efficiency मिल लए थी और जब regeneration use नहीं कर रहे हैं तो हमको efficiency इतनी मिल लए है तो percentage increase in efficiency इसको subtract कर लेंगे यानि 1.946% हमारी efficiency जो हो रही है वो increase हो रही है तो हमने यह आज इस numerical में हमने यह देखा कि कैसे cycle की efficiency increase करती है और mean temperature of heat addition जो है वो कैसे increase करता है increase in mean temperature यह देखिए यह दोनों value increase करते हैं हम तभी जाके हमारी इसको regenerative cycle बोलते हैं और हमारी efficiency भी increase होती है थैंक यू